नमस्कार विद्याथी मिट्र, कैसे आप सब लोग? MB स्कूल में से मैं वागेला अलपिता आप सब का ओल्लाइन अभ्यास में स्वागत करती हूँ आज हम अभ्यास करेंगे कक्षाचे विशाई हिंदी जिसमें आज हम एक कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है समझदार नन्धी इस कहानी में व्यक्ति को किसी भी परिस्तिती में भलाई करने का अपना स्वभाव नहीं छोड़ना चाहिए यह बात प्रस्तुत की गई है हमारे समाज में कुछ लोगों का स्वभाव बुरा हो सकता है लेकिन हमें अपना अच्छा स्वभाव नहीं छोड़ना चाहिए नन्ही बतक तड़ पर आई तो उसने देखा की एक बिच्छु दल दल में फसा है नानी बतक नदीना किनारा पर आवी त्यारें एने जोड़न तो एक विच्छी कादव मां फसा एलो हतों बिच्छु ने नन्ही से प्रात्ना की बहन मुझे बचालों विच्छी ए नानी ने प्रात्ना करी बहन मने बचावीले नन्ही को उस पर दया आगई नानी ने तेना उपर दया आवी गई उसके बिच्छी को सईकल से उठाकर सुखे स्थान पर लख दिया तेने विच्छी ने कादव मां थी उपाली ने सुखी जग्या उपर मुखी दिदो बिच्छु को सेतानी सुजी विच्छी ने सेतानी सुजी उसने नन्ही को डंख मार दिया तेने नानी ने डंक मारी देदों नानी पीडा से तलप उठी नानी पीडा थी तलफडवा लागी उसने बिच्छु से पूछा क्यों भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा तेने विच्छी ने पूछ्यू के केम भाई तेम अने डंक केम मार्यों बिच्छु लापरवाही से बोला विच्छी बेदर कारिथी बोल्यों क्या करू डंक मारना मेरा स्वभाव है सु करू डंक मारों ए मारों स्वभाव जी नन्ही बोली तुम या घंदी आदत छोड़ दो नहीं तो कोई मुसिबत बे तुमारी रक्षा नहीं करेगा नानी बोली तुम तारियां खराब आदत छोड़ी दे नहीं तो मुसिबत मा तारी कोई मदत नहीं करे बिच्छु उसकी बात अंसुनी कर आगे बढ़ गया विच्छी तेनी वाद सांब्लयाव अगरज आगर चाली निक्ड़ नन्ही अपनी मा के पास नदी में चली गई नानी तेनी मातानी पासे नदी मा चाली गई माने पूछा नन्ही बेटी तुम कहां रह गई थी मा ये पूछियू नानी तु क्या रह गई हती नन्ही बोली मा एक बिच्छु दलदल में फस गया था उसे बचाने में देर हो गई नानी बोली मा एक विच्छी कादव मा फसाई गयो हतो तेथी तेने बचाववा मा मोडू थाई गयो मा खुस होकर बोली बेटी यह तुमने बहुत अच्छा काम किया मा खुस थाई ने बोली बेटा तेया खुब सारू काम कर्यू